नमस्ते एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही आसान सी रेसिपी, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
आज मैं सूजी और हरे मटर का बहुत ही अच्छा रेसिपी बना करके लाई हूँ फ्रेंड्स। ये नाश्ता पाँच से छः मिनट के अंदर बन करके रेडी हो जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो मैंने यहाँ एक कप सूजी लिया है, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं। और दस से पंद्रह मिनट इसे आधा गिलास पानी में डाल के भिगो ले रही हूँ और अच्छे से हमें चला के इसे ढक करके दस से पंद्रह मिनट भिगो लेना है फ्रेंड्स। अगर आज का रेसिपी पसंद आएगा तो प्लीज़ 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 चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए अच्छे से मैं इसे पानी डाल करके मिला ले रही हूँ ताकि हमारा बैटर बढ़िया से फूल सके। तो देखिए हमारा बैटर कितने अच्छे से ये फूल चुका है दस मिनट के बाद। उसके बाद मैंने यहाँ एक कप हरे मटर लिया है और एक पैन मैंने गरम करने के लिए रख दिया था। इसमें सरसों तेल डाल रही हूँ फ्रेंड्स। गर्म हो जाने के बाद से हम हरा लहसुन का जो पत्ता होता है ना वो यहाँ पे डाल रहे हैं और एक हरा मिर्च डाल रहे हैं फ्रेंड्स और लहसुन कुटी हुई डाल रहे हैं। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद होगा तो आप ज़्यादा मिर्चा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा यहाँ मिर्चा का यूज़ नहीं कर रही हूँ। और एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। हल्का सा इसे सुनहरा होने तक हमें भून लेना है। उसके बाद से जो हमने इसमें मटर छुड़ा करके रखा हुआ था, हरा फ्रेश मटर, वो इसमें ऐड कर लेंगे फ्रेंड्स और अच्छे से इसे चला लेंगे। और एक चम्मच हल्दी पाउडर मैं यहाँ डाल रही हूँ और एक चम्मच हल्का जीरा पाउडर और एक चम्मच मरीच पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ। ज़्यादा हम मसाला का यूज़ नहीं करेंगे फ्रेंड्स, थोड़ा थोड़ा ही मसाला मैं यहाँ ऐड की हूँ। और अच्छे से मसाले चला के दो मिनट हमें कवर करके पका लेना है ताकि हमारा अच्छे से मसाला पक जाए। तो इसे फिर से हमें चलाते हुए फिर से ढक के हम पका लेंगे दो मिनट के लिए। तो देखिए हमारा अच्छे से मटर पक गया है। इस एक मटर के दाने हम उंगली से दबा करके चेक कर लेंगे। उसके बाद गैस को हम ऑफ़ कर लेंगे। ऑफ़ करने ऑफ़ करने के बाद से हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे फ्रेंड्स। देखिए कितना अच्छा से हल्का क्रैक क्रैक हो गया है मटर के दाने, ये पक पक गया है बढ़िया से। और एक मैसर लेंगे, मैसर के सहारे से हम इसे अच्छे से दबा दबा के मैश कर लेंगे। वैसे आप चाहेंगे तो मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन मैं मिक्सी जार इसे मैं मिक्सी जार में नहीं पीसी क्योंकि मुझे हल्का दानेदार रखना था, इसलिए मैं मैसर के सहारे से इसे अच्छे तरह से मैश कर लूँगी। और हल्का दानेदार रहेगा तो खाने में बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बन करके रेडी होता है फ्रेंड्स। मुझे तो बहुत अच्छा लगा था। आप लोग ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और वीडियो थोड़ा सा भी अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ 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 चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए अच्छे से मैं इसे मैश कर ले रही हूँ एक प्लेट में रख करके।
और बहुत ही ये रेसिपी आसान है। ये रेसिपी बनाने में बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। एक बार ये रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चे को लंच बॉक्स में भी आप लोग दे सकते हैं। पाँच से छः मिनट के अंदर में बन करके ये रेडी हो जाता है। तो देखिए, मैश करने के बाद से अच्छे से चम्मच से उलट पलट ले रही हूँ तो ये बिल्कुल भी चिपचिपा सा नहीं है और दानेदार कितना अच्छा से ये बन करके रेडी हुआ है। तो मैं इसे साइड में रख ले रही हूँ और सूजी का घोल देखिए हमारा अच्छे से ठीक हो गया। इसमें मैं स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ नमक। नमक डाल के अच्छे से हमें मिला लेना है। एक पैन मैंने यहाँ चढ़ा लिया था फिर से और पैन गर्म हो जाने के बाद थोड़ा सा रिफाइन ऑयल डाल रही हूँ और इस बैटर का जो सूजी हमने फुला करके रखा था उस बैटर को हम जैसे पुआ या पूड़ी बनाते हैं उस साइज़ में हमें पुआ के साइज़ में मतलब थोड़ा सा चौड़ा कर लेना है चपटा और एक पेड़ा ले लेंगे। जैसे हमने मटर के दाने का मैश करके बनाया था ना स्टफिंग, उस पेड़े को हमें इसे ले लेना है और चपटा करके इसमें डाल देना है। उसके बाद से हम इसे कवर कर देंगे। जो हमने मटर के स्टफिंग बनाया था उसे हम जैसे सूजी का बैटर है ना उसे हमें कवर कर देना है। अच्छी तरह से कवर करने के बाद से ढक के हम इसे पका लेंगे फ्रेंड्स। तब तक पकाना है जब तक हमारा सुनहरा गोल्डन कलर ना हो जाए। तो देखिए अच्छे से मैंने इसमें कवर कर लिया है इसको और ढक देंगे। ढकने के बाद से सुनहरा होने तक हम इसे पका लेना है। तो उलटते हुए देख रहे हैं कितना अच्छे से ये उलट जा रहा है। उलटने के बाद से देखिए हल्का सुनहरा हो गया है। फिर से हम इसे ढक के पका लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा से कलर आया है फ्रेंड्स। दोनों साइड से हमने सुनहरा होने तक पका लिया है और ये बहुत अच्छा रेसिपी बन करके रेडी होता है फ्रेंड्स। देखिए एक ठो मैंने बना करके प्लेट में रख लिया है। वैसे ही सेम प्रोसेस से मैंने दूसरा भी बना लिया है। साइड चटनी बना लूँगी। तो मैंने मिक्सी जार में टमाटर, कच्चा टमाटर लिया था, कुछ लहसुन के पत्ता और धनिया पत्ता, हरा मिर्च और दो चार लहसुन कलिया और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच के करीब सरसों तेल डाला है फ्रेंड्स। चटनी में सरसों का तेल बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो देखिए मैं इसे कितना अच्छा पीस ली हूँ और इसका कलर देखिए कितना बढ़िया आया है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस नाश्ते के साथ ये वाला चटनी बहुत ही बढ़िया लग रहा था। तो मैं इसे कट करके भी आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो देखिए एक चॉपिंग बोर्ड पे मैंने इस नाश्ते को लिया है और इसे चाकू से कट कर लूँगी। तो देखिए इसका बीच वाला भाग कितना अच्छा डिलीशियस दिख रहा है फ्रेंड्स। ये वाला रेसिपी ज़रूर से आप लोग ट्राई कीजिएगा, बहुत पसंद आएगा आप लोग को। और अंदर से स्टफिंग भरा है तो बहुत टेस्टी दिख रहा था। मैं इसको दो टुकड़ों में काट लूँगी और प्लेट में साइड में सर्व करके आप लोगों को दिखाती हूँ। इस नाश्ते के साथ ये वाला चटनी बहुत ही बढ़िया लग रहा था, हम लोग बहुत चाव से खाएं। घर में भी दी थी इसे बना करके, बहुत पसंद आया सारे लोगों को। तो एक बार ये रेसिपी मेरे कहने से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। बड़े बच्चे सभी को ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। और वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ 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 चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए कितना अच्छा ये दिख रहा है और बहुत ही टेस्टी बन करके रेडी होता है। आप इसे झटपट बना बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स। तब तक के लिए take care and bye bye.